श्रीनाथ जी गुरु जी को अलग आदेश, माँ भगवती को अलग आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलग आदेश, आप सभी भाइयों को अलग आदेश। आज हम रुद्राक्ष के बारे में बात करेंगे। मतलब रुद्राक्ष के बारे में, रुद्राक्ष की उत्पत्ति कैसे हुई, शिव के आंसू से, ये तो हम सभी जानते हैं। रुद्राक्ष का प्रयोग जो है वो एक ऐसा विषय है जिसके बारे में लोग बात ही नहीं करते। जनरली आप देखिएगा कि एस्ट्रोलॉजी में बहुत सारे जेम्स के बदले में आपको रुद्राक्ष पहनने को बोला जाता है, लेकिन रुद्राक्ष का तंत्र में बड़ा महत्व है। इस विषय पे कोई भी बात नहीं करता। आज हम उसी विषय को आगे ले के चल रहे हैं। जैसे कि हम लोग जब भी सटकर्म करते हैं, मारन, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, ठीक है, हर एक कर्म का एक अलग रुद्राक्ष होता है। अगर आप सोचते हैं कि एक पांचमुखी माला से ही मैं मारन भी कर लूँ, मोहन भी कर लूँ, वशीकरण भी कर लूँ, स्तंभन भी कर लूँ, अपनी सुरक्षा भी कर लूँ, तो ऐसा नहीं होता। जो चौदह मुखी रुद्राक्ष है उनका अलग अलग अपना अपना एक पर्पस है और उस पर्पस के हिसाब से ही आपको रुद्राक्ष को प्रयोग करना पड़ेगा। एक मुखी रुद्राक्ष के देवता शिव है, ग्रह इसका सूर्य है। एक मुखी रुद्राक्ष साधकों को दो कारण से पहनना चाहिए। एक तो ये सिद्धि प्रदान करता है और दूसरा अगर आप पे किसी भी तरह का तंत्र प्रयोग होगा तो ये उसको आप पे लगने नहीं देगा। तो एक तरह से सुरक्षा के लिए एक मुखी रुद्राक्ष पहनते हैं। दो मुखी रुद्राक्ष जो अर्धनारेश्वर जिनके देवता है और चंद्र इसका ग्रह है, ये वशीकरण के लिए बहुत लाभकारी होता है। अगर आप दो मुखी माला से, और ख़ास करके नेपाली दो मुखी माला से जो बहुत ही रेयर है मिलने के लिए, अगर दो मुखी माला से आप वशीकरण कर्म करते हैं तो वो बहुत लाभप्रद होता है। पांचमुखी माला से भी लाभप्रद होता है, लेकिन इससे ज़्यादा लाभप्रद होगा। तीन मुखी जो होता है उसके देवता अग्नि होते हैं और मंगल इसका ग्रह है। तीन मुखी का अगर आपको <clears throat> प्रयोग करना है तो ये रोग मुक्ति के लिए अगर आप कोई sadhna कर रहे हैं, ठीक है, या कार्य क्षेत्र में सिद्धि के लिए अगर आप sadhna कर रहे हैं तो आपके लिए दो तीन मुखी रुद्राक्ष सबसे अच्छा होता है। चार मुखी रुद्राक्ष ब्रह्मा जी इसके देवता हैं, बुध इसका ग्रह है। नए नए तंत्र जो करना शुरू करते हैं, मतलब ये खाली खोपड़ी में ज्ञान का भंडार भरता है, ऐसा चार मुखी रुद्राक्ष के बारे में बोला जाता है। तो इस दाना को उसको धारण करना चाहिए जो नया नया अभी तंत्र में आए हों। ये मतलब एक आपको एक दिव्यता देता है। पांचमुखी रुद्राक्ष कालाग्नि रुद्र है इनके देवता, ये तो सभी जानते हैं, महादेव के रूप हैं। और गुरु इस रुद्राक्ष के अपने ग्रह हुए, ठीक है। इसको धारण करने से बहुत सारा फायदा है। जितना भी आप तामसिक पूजा करते हैं उसका पाप ये ग्रह नाश कर देता है। जब भी आप तामसिक कोई भी क्रिया करें, मारन मोहन उच्चाटन, जिससे आपको लगे कि किसी की हानि हो रही है, तो उसमें पांच मुखी माला अपने पास ज़रूर रखें। वो किसी भी तांत्रिक कर्म का जो पाप होता है उससे आपको मुक्त करा देता है। और अगर पूरा माला नहीं पहन सकते तो कम से कम तीन दाना आप ज़रूर पहनिए, वो ये अपना काम करके दिखाएगा। छह मुखी माला, इसके देवता कार्तिक और गणेश होते हैं। शुक्र ग्रह से आ, मतलब शुक्र ग्रह के लिए ये प्रयोग होता है। छह मुखी बड़ा उपयोगी है क्योंकि ये जो बौद्धिक शक्ति वाला जितना भी तंत्र है उसमें ये सफलता दिलाता है। और अगर आप नील तारा का की साधना कर रहे हैं तो भी ये बहुत ही उपयोगी रुद्राक्ष है आपके लिए। अगला रुद्राक्ष जो है सातमुखी रुद्राक्ष है, जो माँ लक्ष्मी के लिए है। ये नीलम का भी सब्स्टिट्यूट होता है और शनि देव जो है इस पर विराजते हैं, ये शनि ग्रह के लिए है। ये तांत्रिकों का बहुत ही महत्वपूर्ण माला होता है सातमुखी रुद्राक्ष। और दैवी सिद्धि अगर आपको कैसे भी प्राप्त करनी है तो उसके लिए इस माला का आपको प्रयोग करना चाहिए। इससे दैविक शक्तियां आपको बहुत जल्दी में प्राप्त होती हैं। अगला रुद्राक्ष है आठमुखी रुद्राक्ष। <clears throat> आठमुखी रुद्राक्ष महासेन गणेश या बटुक Bhairava के लिए प्रयोग होता है। राहु इसका ग्रह है। इसको बाजू में आपको हमेशा पहन के रखना चाहिए जो भी अपने साधक हैं। और जो भी ऐसी शक्तियां हैं जो कि दिखती ना हो या जो शरीर धारण नहीं करती हैं, ऐसी शैतानी शक्तियों से ये आठमुखी रुद्राक्ष आपकी रक्षा करता है। आठमुखी के बाद आता है नौमुखी रुद्राक्ष, माँ भगवती का रुद्राक्ष है, ये सबसे प्रिय है हमारे लिए। और केतु इसका ग्रह है। ये शत्रुनाश, अग्नि, वर्षा, भूचाल, आंधी, किसी भी हिंसक पशु, किसी किसी भी तरीके की ऐसी शक्तियाँ जो आपको शारीरिक रूप से हानि कर सकती हैं, उनको कंट्रोल में करने के लिए ये रुद्राक्ष बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप बटुक नहीं काल Bhairava की साधना कर रहे हैं तो भी ये रुद्राक्ष बहुत इंपॉर्टेंट है। विष्णु जी का दस मुखी रुद्राक्ष होता है, इसका कोई ग्रह इस पे काबिज नहीं हो सकता, स्वयं विष्णु जी इस पर क्योंकि काबिज हैं, तो इससे तंत्र मंत्र द्वारा सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। और रोगनाश का अगर कोई आप तंत्र कर रहे हैं उसके लिए दस मुखी रुद्राक्ष आपको धारण करना चाहिए।
ठीक है, ग्यारह मुखी रुद्राक्ष जो है वो हनुमान जी का मतलब एकादश रूप का रूप है, इसमें भी कोई ग्रह लागू नहीं होते हैं, लेकिन इसको एक मुखी रुद्राक्ष जितना ही पावरफुल माना गया है। इससे बहुत सारी दिव्य शक्तियाँ आपको प्राप्त होंगी। इसको धारण करके ही कोई भी तांत्रिक विधि करनी चाहिए, इससे आप हमेशा सुरक्षित रहिएगा। ग्यारह मुखी के बाद बारह मुखी रुद्राक्ष आता है। बारह मुखी रुद्राक्ष जो है वो सूर्य का रूप है। सूर्य का रूप है तो भाई हमें तेज देगा। अगर आप वाणिज्य तंत्र सीखना चाहते हैं तो आपके लिए बारह मुखी रुद्राक्ष सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी ऐसी शक्ति जिससे चिकित्सा हो, उस चिकित्सा के लिए बारह मुखी रुद्राक्ष का प्रयोग किया जाता है। तेरह मुखी रुद्राक्ष इंद्रदेव का है, राजाओं के राजा इंद्रदेव। तेरह मुखी रुद्राक्ष मतलब ज्ञान, तर्क, शक्ति, आध्यात्मिक या भौतिक समृद्धि के का कोई भी अगर आप उपासना कर रहे हैं तो तेरह मुखी रुद्राक्ष आपके लिए बहुत अनिवार्य है। अगर आप किसी राजनेता के लिए तंत्र कर रहे हैं तो उनको तो आप खुद तो पहनिए ही उस समय, उस तंत्र को करते समय, लेकिन साथ में उस राजनेता को भी आपको तेरह मुखी रुद्राक्ष पहनाना चाहिए। अंत में आता है चौदह मुखी, मतलब देवमणि इसको कहते हैं। हनुमान जी स्वयं इस पर विराजते हैं, कंठ स्वरूप है और इस पर कोई भी ग्रह लागू नहीं होता है। चौदह मुखी मतलब सबके मतलब ईस्ट, सबसे ऊपर ये रुद्राक्ष है। कोई भी कर्म कर रहे हैं, सिर्फ एक चौदह मुखी आप पहन लीजिए तो आपका कार्य जो है पूरा होगा। देखिए, इक्कीस मुखी तक मैं इसलिए नहीं जा रहा हूँ क्योंकि शिव पुराण में सिर्फ चौदह मुखी का वर्णन है, बा, बा, बाद में जो किताब है उसमें इक्कीस मुखी तक का है। आने वाले किसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रुद्राक्ष का कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए अगर आप तंत्र करते हैं, क्योंकि हर एक अलग-अलग कॉम्बिनेशन का अलग-अलग रुद्राक्ष अलग-अलग प्रयोग में आता है। आज के लिए इतना ही। आप सभी को आदेश। अगर मुझसे बात करना चाहते हैं तो call me for app download कर लीजिए, या फिर मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine four three one one eight eight five eight five, उस पर भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी को आदेश। रांची वाले Bhairava बाबा को अलग आदेश, आदेश आदेश।